हेलो my dear student, आज हम English reader class tenth lesson thirteen Swiss Family Robinson का Question answer जानेंगे। आप देख रहे हैं DD KI PATHSHALA, मैं हूं आपका गुरुजी दानेश्वर गुरुजी। तो चलो करते हैं क्वेश्चन का आंसर बनाना शुरू जी।
तो चलो आ जाओ भाई, class tenth lesson thirteen Swiss Family Robinson का Question answer बनाना प्रारंभ करते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नई वीडियो की जानकारी जो है मिलती रहे। और आप पुराने वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, PLAY LIST का लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर आप देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर कंप्रीहेंशन का क्वेश्चन दिया गया है। First, given below in the first column are some actions, search for their causes in the text, one has been done. अर्थात नीचे की प्रथम कॉलम में कुछ कृतियाँ दी गई, कार्य दिया गया है, उनके कारण जो है पाठ में से ढूंढना है और एक जो है करके आपके लिए क्या क्या दिखाया गया है। देख सकते हैं यहाँ पर डॉग वर बार्किंग, अर्थात कुत्ते भौंक रहे थे, तो उसका कॉज बताया है यहाँ पर। जैकाल्स हैड अटैक्ड देम, अर्थात भेड़ियों ने उस पर आक्रमण किया था, तो ये कॉज हो गया। तो वैसे ही यहाँ पर दिया गया है मंकी वर थ्रोइंग कोकोनट्स, अर्थात बंदर नारियल फेंक रहे थे, तो यहाँ पर हमें कॉज में लिखना पड़ेगा क्या कारण है, तो इसमें आ जाएगा answer Mister Robinson had also thrown stone at them, अर्थात मिस्टर या श्री रॉबिन्सन ने उस पर पत्थर फेंका था, तो रॉबिन्सन ने भी उस पर पत्थर फेंका, तो बंदर उसका नकल किए, तो इस तरह से ये वाला कॉज हो जाएगा। एंड थर्ड नंबर का एक्शन दिया गया यहाँ पर, they left one dog behind, उन्होंने एक कुत्ते को छोड़ दिया है ना। अब क्यों छोड़ा यहाँ पर हमें लिखना है, तो आंसर बनेगा to save Mrs Robinson and children, अर्थात श्रीमती रॉबिन्सन और बच्चों की सुरक्षा के लिए छोड़ा। एंड नेक्स्ट एक्शन दिया गया है, they ate food in clamshell, अर्थात उन्होंने सीपी में खाना खाया। क्लैमसेल सीपी जो होता है घोंघा जैसा, घोंघे प्रजाति का। तो यहाँ पर हम लोग कॉज में लिखेंगे they had not any spoon, plates और पॉट्स, उसके पास कोई चम्मच, प्लेट या बर्तन नहीं था, इसलिए जो है क्लैम सेल से भोजन खाए। एंड नेक्स्ट एक्शन दिया गया, they didn't build the raft, उन्होंने बेड़ा नहीं बनाया, राफ्ट नहीं बनाया। तो यहाँ कॉज लिखना है, है ना, because the raft was not safe, क्योंकि बेड़ा जो है सुरक्षित नहीं था इसलिए। एंड लास्ट दिया है यहाँ पर, they freed the geese and pigeons, उन्होंने गीज और पिजन्स कबूतरों को आज़ाद कर दिया, फ्रीड कर दिया। क्यों किया? तो आंसर रहेगा यहाँ पर कॉज में लिखेंगे, they will reach शोर, वे किनारे पर पहुँच जाएँगे, इसीलिए उसको छोड़ दिया। तो इस तरह से बनाओगे तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है बन जाएगा। अब यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन दिया गया है, आंसर ब्रीफली, अर्थात उत्तर संक्षेप में, द फॉलोइंग क्वेश्चन, अर्थात निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर जो है संक्षेप में दीजिए, शॉर्टकट में हमें देना है। जैसे पहला क्वेश्चन दिया गया है, how many children were there in the Robinson family, अर्थात रॉबिन्सन के परिवार में कितने बच्चे थे, कितने चिल्ड्रन थे? तो चार चिल्ड्रन थे। तो आंसर यहाँ पर बन जाएगा, there were four children in the Robinson family, Robinson के परिवार में जो है चार बच्चे थे, इस तरह से बनेगा पहले का, ठीक है। एंड सेकंड नंबर का क्वेश्चन दिया गया है, did the Robinson family meet any other family on the island, अर्थात क्या रॉबिन्सन का परिवार द्वीप पर, आइलैंड पर किसी अन्य परिवार से मिला, मिला कि नहीं मिला, ये हमें आंसर में बताना है। और डीड आया है मतलब हाँ या नहीं में उत्तर देना होता है, ठीक है। तो आंसर बन जाएगा नो, उसके बाद कामा लगेगा, no they did not meet any other family on the island, अर्थात नहीं, वे द्वीप पर किसी अन्य परिवार से नहीं मिले। तो ये क्वेश्चन टू का आंसर बनेगा। एंड क्वेश्चन थ्री दिया है, why did the Robinson family have to leave the ship, अर्थात रॉबिन्सन परिवार को जहाज क्यों छोड़ना पड़ा था, क्यों छोड़े वो लोग, है ना। तो ये आंसर बनेगा, the ship had been caught in a terrible storm and stuck on land, so they have to leave the ship, अर्थात जहाज एक भयानक तूफान में फंस चुका था और भूमि से टकरा गया, इसलिए उनको जहाज जो है छोड़ना ही पड़ा। तो इस तरह से बनाओगे तो एक क्वेश्चन का आंसर बनेगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है फोर नंबर का, write two difficulties the Robinson family faced on their way to reach the land. अर्थात रॉबिन्सन परिवार ने उनके मार्ग पर धरती पर पहुंचने में किन मुश्किलों का सामना किया, यह हमें आंसर में लिखना है। तो आंसर बन जाएगा Robinson family faced the difficulties of making little boat, छोटा बोट बनाने में, है ना। Search the nearest way, Robinson परिवार ने छोटा जहाज बनाने अर्थात बोट बनाने, सबसे नज़दीक रास्ता ढूंढने आदि मुश्किलों का सामना किया। तो इस तरह से बनाओगे तो क्वेश्चन फोर का आंसर बनेगा। एंड क्वेश्चन फाइव दिया है, यहाँ पर देख सकते हो, how did the Robinson find the way to the land. Robinson परिवार धरती तक कैसे पहुंचा, किस तरह से खोजा रास्ते को, ये हमें आंसर में लिखना है। तो आंसर बन जाएगा Robinson family made little boat from some barrel and follow by the free ducks they reach the land. Robinson परिवार ने कुछ पीपों अर्थात बैरल, ड्रम जैसा रहता लकड़ी का, से छोटा नाव बनाया और स्वतंत्र किए बतखों का पीछा करके धरती तक पहुंच गए। तो इस तरह से क्वेश्चन फाइव का आंसर बन जाएगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन सिक्स दिया गया है, how did Mister Robinson manage to get fresh coconut. अर्थात मिस्टर रॉबिन्सन ने ताजे नारियल का प्रबंध कैसे किया, मैनेज कैसे किया। तो आंसर बनेगा Mister Robinson threw some stones at monkeys and copying him monkey had thrown coconut. In this way Mister Robinson got fresh coconut. Mister Robinson ने बंदरों की ओर कुछ पत्थर फेंके और उसकी नकल करते हुए बंदरों ने नारियल फेंके। इस तरह मिस्टर रॉबिन्सन को ताजे नारियल मिल गए, प्राप्त हुए। तो इस तरह से बनाओगे तो क्वेश्चन सिक्स का आंसर जो है बन जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन थ्री दिया है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर जो है दीजिए। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, describe separately the work done by Mister Robinson and Mrs Robinson in the story, अर्थात कहानी में मिस्टर और मिसेज रॉबिन्सन के कार्यों का विभाजन कर उल्लेख करिए। तो जैसे यहाँ पर दो कॉलम दे दिया गया है, मिस्टर रॉबिन्सन्स वर्क और मिसेस रॉबिन्सन्स वर्क, दोनों के वर्क को हमें लिखना है। ठीक है, यहाँ पर फोर पॉइंट दिखाई दे रहा है, तो देखते हैं किस तरह से बनेगा। तो मिस्टर रॉबिन्सन के वर्क में आप लिख सकते हैं, Mister Robinson protect their family all creature, अर्थात मिस्टर रॉबिन्सन उनके परिवार के सभी की रक्षा की, किससे? प्राणियों से, ऐसा लिखेंगे। और लिख सकते हो Mister Robinson faced all difficulties and provide food and shelter for their family. Mister Robinson ने सभी कठिनाइयों का सामना किया और उनके परिवार को भोजन और आश्रय प्रदान किया, शेल्टर प्रदान किया। इस तरह से उसके कार्य हो जाएंगे। एंड मिसेस रॉबिन्सन में अगर हम लोग लिखते हैं तो कैसे कैसे लिखेंगे? Mrs Robinson cooked food for their family, है ना, अर्थात श्रीमती रॉबिन्सन ने उनके परिवार के लिए खाना बनाया, खाना पकाया। एंड आगे लिखेंगे Mrs Robinson care all the family members and support Mister Robinson and children. Shrimati Robinson परिवार के सभी सदस्यों की देखभाल करती है और श्री रॉबिन्सन और बच्चों का समर्थन करती है, है ना, सपोर्ट करती है उसके कार्यों में। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का जो है आंसर बन जाएगा। अब देखिए यहाँ पर टू नंबर का क्वेश्चन दिया गया है, पढ़ सकते हैं इसको। You may have notice some difference between the nature of work done by Mister and Mrs Robinson, अर्थात इसमें आपने ध्यान दिया कि मिस्टर रॉबिन्सन और मिसेस रॉबिन्सन के कार्य में कुछ अंतर है, है ना। Do you agree that women are fit only for household work, अर्थात क्या आप इससे सहमत हैं कि औरतें केवल घर कार्य करने के लिए सही रहती है, वाइल जबकि men fit only to explore and actively engage with the outside world, और जबकि आदमी बाहर के काम और व्यवस्था करने में सही रहते हैं। गिव रीज़न, कारण दीजिए, फॉर your opinion, आपके सहमत का कारण दीजिए, है ना, कारण बताइए अगर आप इससे सहमत है तो। Find out sentences in support of your answer, find out sentences, वाक्य ढूंढिए, इन सपोर्ट योर आंसर, आपकी उत्तर के सहमत में आप क्या दे सकते हैं, पक्ष में आंसर देना है फ्रॉम द लेसन, पाठ से। तो विचार करना है, तो आंसर किस तरह से बनेगा वह जानते हैं। तो आंसर बन जाएगा, we have notice some differences between the nature of work done by Mister and Mrs Robinson. अर्थात श्री और श्रीमती रॉबिन्सन के कार्यों में अंतर देखा है। We do not agree that women are fit only for household work while men fit only to explore and activity engage with the outside world. अर्थात हम इस बात से सहमत नहीं है कि महिलाएं केवल घर के कार्य ही कर सकती है तथा पुरुष बाहर के कार्य में दक्ष होता है। अब हमें रीज़न भी देना है जो आंसर दिए उसका, तो रीज़न लिखेंगे, women do all the household efficiently, they cook meal for the family and look after them well. अर्थात महिलाएं घर के समस्त कार्य कुशलतापूर्वक करती है। वे खाना बनाने के से लेकर घर के सदस्यों का ख्याल भी रखती है, तो घर के सदस्यों का भी ख्याल रखती है। ठीक है, ऐसा एक पॉइंट लिख सकते हैं। दूसरा पॉइंट लिख सकते हो, they can work in office, offices, fields, drive jet plane, head a company and take major decisions as well. वे दफ्तरों में, ऑफिसों में, खेतों में भी कार्य कर सकती है। विमान चलाने से लेकर कंपनी की मालिक या मालकिन एवं कंपनी के महत्वपूर्ण निर्णय भी स्वयं ले सकती है। तो इस तरह से बनाओगे ना तो इस क्वेश्चन का जो है आंसर बन जाएगा। अब देखो वोकैबुलरी का क्वेश्चन दिया गया है, based on the lesson circle the odd one out in reach each row. अब देखो ओड विषम जो है अर्थात पाठ पर आधारित प्रत्येक पंक्ति में अलग को गोला लगाइए, अर्थात विषम को हमें गोला लगाना है, है ना, सर्कल करेंगे जो विषम रहेगा। तो देखिए सेल दिया है तैरना, फ्लोट ये भी तैरना, और सिंक डूबना, और रो नाव को उतारते हैं वो। अब तीनों में नहीं डूब रहा है, कौन सा में, सैल में, फ्लोट में, रो डाउन ऐसा रहता है। तो सिंक जो है क्या है, डूबना है, तो ये विषम है, ओड है, तो इस पर गोला लगा लेंगे। दूसरा दिया है शुगर कैन, डिनर, सपर एंड मील, है ना। अब देखो डिनर रात का भोजन, सफ़र रात का भोजन, मील मतलब भोजन, और ये शुगर कैन अलग है, पौधा गन्ना, तो ये ओड है। अब दिया है स्ट्रीम, बहती हुई नदी को स्ट्रीम बोलते हैं। टेंट, स्मॉल बे छोटा खाड़ी, शोर तट। अब ये टेंट जो है अलग है तो इसमें गोला लगाएंगे। यहाँ पर दिया देखो बोट, शिप, बैरल और राफ्ट, और ये पानी में तैरने वाला है राफ्ट, शिप, बोट। अब बैरल जो है अलग है तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, बैरल आ जाएगा। एंड यहाँ पर देखो डक्स, क्रोस, पिजन और गीज, और इसमें से ये जो पक्षी है क्रोस ये अलग है तो ये विषम है। तो इस तरह से बनाओगे तो यह वोकैबुलरी क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। साथ ही हम लोग इस चैप्टर का Question answer यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करता हूँ यह वीडियो जो है आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो ऐसे ही वीडियो की जानकारी के लिए हमारी चैनल DD KI PATHSHALA को अवश्य सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नई वीडियो की जानकारी जो है मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।